नमस्कार मैं हूँ आपके साथ रोहत T20 टीम से विराट कोहली की कप्तानी का सफर समाप्त हो चुका है रोहत सर्बान नए कप्तान के रूप में टीम इंडिया की कमान 17 नौमबर से समहा लेंगे अब ऐसे में विराट कोहली ने कप्तानी क्या छोड़ी लगातार सभी बयान दे रहे हैं कोई कह रहा है कि दबाव में उन्होंने कप्तानी छोड़ी तो कोई कह रहा है कि BCCI ने उनसे कप्तानी छीन ले लेकिन विराट कोहली ने सीधे तोर पर कहा था कि वो भार अब उठा नहीं पा रहे हैं इसलिए वो कप्तानी छोड़ रहे हैं पाकिस्तान के पूर्व स्पिनर मुस्ताक एहमत का भी यही मानना है की विराट कोहली बहुत जलदी ही सन्यास ले लेंगे लेकिन ये सन्यास वो केवल T20 International मैस से लेंगे उन्होंने विराट कोहली के सन्यास पर बयान देते हुए कहा मुझे लगता है कि कोहली जल्द ही T20 International से सन्यास लेंगे हाला कि वो इंडियन प्रीमियर लीग खेलते रहेंगे मुझे लगता है कि इस फॉर्मेट से उनका दिल भर गया है फिलाल अब देखना होगा कि जिस तरीके से मुस्ताक एहमद ने ये बयान दिया है ओ कितना सच है या कितना सच होता है क्योंकि विराट कोहली अभी जिस तरीके की फॉर्म में है बेशक वो शतक नहीं लगा पाए हैं पिछले दो साल से लेकिन रन उनके बल्ले से लगातार निकल रहे है ऐसे में विराट कोहली इतनी जल्दी शायद ही सन्यास ले लेकिन मुस्ताक एहमद ने कहा है और वो दुनिया के केवल ऐसे पहले बल्ले बाज मौझूदा वक्त में है जो कि 50 के उपर के उसस से लगातार रन बना रहे हैं उनके आसपास अभी भी कोई बल्ले बाज रन बनाने शतक बनाने में मौझूदा वक्त में नहीं है बेशक विराट कोहली कप्तान के रूप में बहुत अच्छा प्रदर्शन ICC टूर्नामेंट्स में नहीं कर पाए हो लेकिन बतौर बल्ले बाज विराट कोहली से बड़ा खिलारी मौझूदा वक्त में दुनिया में किसी भी कोने और किसी भी टीम के पास नहीं है ये भी सच है फिलाल विराट कोहली के करियर को लेकर आपको क्या खुश लगता है कमेंट करके हमें जरूर बताए